हमारी जो ट्रेडिशनल खाने की चीजे हैं, मनोवग्यानिक रूप से, उनके प्रती हम सहज रूप से गवरव का भाव पैदा करें, उसकी जो विशेस्था है, उसकी बात करें, खाना पकाने की हमारी जो प्रक्रिया है, किक्चन की जो एक्टिविटी हैं, वो घर के बाके सदर्शों को पता होनी चाहिए, कि कितनी मेहनत करने के बाद खाना पकता है, बच्चों के सामने भी ये सारी बाते चर्चा में लानी चाहिए, कैसे खाना पकता है, कितनी देर लगती है, कितने इंगेडियेंट्स होते हैं, उन्हें महसूस होगा, कि आखिर कितनी मेहनत का काम होता है, और तब जाकर के मेरी ठाली भरती है, दूसरा, आज के जमाने में खाने पीने की बहुत सारी वेबसाइट है, हेल्दी फूर की भी कोई कमी नहीं है, क्या हम इनसे भी जानकारिया जुटा कर, ऐसी चीजों को लेकर, कोई गेम डेवलॉप कर सकते हैं, जो हम हफ्ते में एक बार खेल सकें, जैसे गाजर है, करट, उसके इंपोर्टन्स पर हम बोलें, उसके क्या फाइदे होते हैं, क्या लाब होते हैं, क्या नूट्रियन्स होते हैं, ऐसा करके देखें, दूसरा, हम सब के घर में जो फैमिली डॉक्टर है, वो डॉक्टर एक प्रकार से मित्र होते हैं, जब कभी उनका घर आना हो, तो उनकी बाते पुरा परिवार सुनें, कि किस प्रकार के खाने का क्या महत्व हैं, नूट्रियन्स कहां से मिलते हैं, क्या खाना चाहिए, वो बता सकते हैं, कि आपके घर में क्या प्रोब्लेम हेरीडिटरी हैं, और उनसे बचले के लिए क्या खाना आवशक है, इससे भी बच्चों को फैदा होगा, तीसरा, आप टीचर से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, कि आप बच्चों में ये क्या आपको तकलीफ हो रही हैं, खास करके खाने के विशे में, टीचर को समझाइए, टीचर को विश्वास में लीजिए, अब देखिए, टीचर बड़ी कुशलता से कथा कहते कहते, बात करते करते, हसी मजाग में, उसके दिमाग में भर देगा, कि ये क्यों करना चाहिए, और टीचर के कहने का, बच्चों पर अलगी असर होता है, हमें भी कुछ-कुछ नए एक्सपरिमेंट करते रहना चाहिए, मैंने काप ही ऐसे उधार देखे हैं, जहां परिवार में, ट्रेडिशनल खाना ही बच्चों को मोडन रंग रूप में बना कर दिया जाता है, तो उससे बच्चों में भी उसको लेकर एक स्वाभाविक आकर संपधा हुता है